चैत्र नवरात परवपर माकी ममता को कलंकित करने वाला घटना करम सामने आया है आज सुबह रने थाना के जरोंदा गाउं में एक खेत में नवजात के जीवित अवस्था में मिट्टी के धेर में दबे होने की सुचना पर थाना प्रभारी प्रसीता पटेल स्टाप के साथ मौके पर पहुँची और डायल हंडेट बाहन से नवजात को ततका लिए सिविल अस्पताल हटा लेकर पहुची जहां नवजात का स्वास्त पर इशर किया बताय जारा कि गाउं की एक महिला ननीवाई सुबह खेत की तरफ जा रही थी तो मिट्टी के धेर में नवजात के रोने की आबा जाई तो महिला ने उसकी सूचना ग्राम कोटवार के माध्यम से पुलिस को दी और थाना प्रभारी बिना कोई देर किये मौके पर पहुची और गोद में बच्चे को ठाकर सिविल अस्पताल हटा लाई इस बीच प्रभारी प्रसीता पटेल ने कई डॉक्टरों से संपरकर नवजात बच्चे के जल्द इलाज की अपील भी की जिस पर कई डॉक्टर्स डूटी के ना हुने पर भी अस्पताल पहुच गए जहां बच्चे का जाच परिक्षर किया गया डॉक्टरों को कहना है कि मेल नवजात जो करीब चार से पाच घंटे पूर्व जन्मा हैं इलाज उपरांत और बहतर इलाज के लिए जिला अस्पतालों से दमोह रेफर किया जरहा है आशंका जदाई जा रही है कि समाच की डर और बदनामी के भाई से कोई बिन ब्याही मा इस नवजात को खेत में फैक कर गई होगी रने थाना पुलिस का कहना है कि नवजात के बिशै में फिलहाल कोई जानकारी नहीं है लेकिन पुलिस की जाच जारी है इस ये न्यूस के लिए नरेश मिश्रा की रिपोर्ट आया फिर उसकी कोट्वाल लेकि बोली के हो गया है अपर कोड़ा स्केपोन डगाई है बच्चा जीवे थे हाँ अभी दू आबाद आज सुबह एक जरोंदा गाउस से एक नवजा शिशु को लाए गया था रणे ठाना अफरवाज को रहा है और जब लाए गया था तो इसकी इस्तिती काफी गंबीर थी और अभी उसको इस्टेविल करके जलास पतार दमों बेजा जा रहा है इस लगबग कितने समय का अच अब लगबग चार-पांच हेंटे ही हुए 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 और अभी साथ में उसके इवन नाल भी नहीं कटी हुए थी यहीं पर काटी गई है नाल तो इसका मतलब यह है कि वो नहीं वार्ण ही है जर्वादा गाओं में एक नवजात सिसू ड़ा हुगा है तो मैं स्टाफ के जाकर वहां देखा तो इक नवजात सिसू रही है जैसे हमरा इस्टाफ के साथ हैं अस्पतार लेके आए अस्पतार में इलाज चल रहा है उसका अभी सिसू सुरक्ष है जी क्या आप लगा जा मेरा बच्चा कैसे किसका अभी इसका कोई वो नहीं है अभी इतलास की जा रही है बच्चे को पहले सुरक्षित करा है जारा उसके वाद भूब करते हैं